यमुना एक्स्प्रेस वेपर दिनों दिन हाथ से बढ़ते जा रहे हैं हाथसों का कारण ज्यादातर 30 गती को ही बता जाता है कोहरी की चादर में भी वानों की गती पर अंकुष नहीं लग पा रहा है ऐसे में आज यमुना एक्सप्रेस वेपर सफर करना खत्रे से खाली नहीं है ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज सुबह से ही भारी कोहरे के वज़े से यमुना एक्सप्रेस वेपर दरजनों गाडियां दुरगटना का शिकार हो गई आपको बता दे कि धुंद के वज़े से आमने सामने 10 मीटर भी देख पाना मुश्किल हो गया है जिसकी वज़े से यमुना एक्सप्रेस वेपर एक के बाद एक गाडियां आपस में बिढ़ गई और बड़ा दुरगटना हो गया आप खुद देखिए यह वीडियो जिसमें यमुना एक्सप्रेस वेपर कोहरे की वज़े से हो रही है दुरगटना साब दिख रही है कि किस तरह एक के बाद एक गाडियां पीछे से आकर अपने सामने वाली दुरगटना ग्रस्त होई गाडियों से टकरा रही है वहाँ खड़े लोग गाडियों के टकराने के बाद लोगों से जल्दी गाडियों से बाहर आने को बोल रहे है और बता रहे हैं कि जल्दी गाड़ी से निकलो नहीं तो दूसरी पीछे से गाड़ी आकर टकर मार देगी बता दें कि इस पूरी घटना में ट्राफिक पुलिस कहीं भी नजर नहीं आ रही है कि इस पूरी आ रही है। पर के रहे हैं ये लोग जान निकला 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 झाल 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 झाल